हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, prime TV में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं 4 बजे की 4 बड़ी खबरों की। पुलिस से बचकर अदालत में आत्मसमर्पण करने की फिराक में घूम रहे श्रीकांत त्यागी को तगड़ा झटका लगा है। श्रीकांत त्यागी ने गौतम बुद्ध नगर के मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट के अदालत में आत्मसमर्पण के लिए आवेदन किया है। कोर्ट ने उनके आवेदन पर विचार किया और आत्मसमर्पण करने के लिए 10 अगस्त की तारीख दे दी है। नोएडा पुलिस उसकी सरगर्मी से तलाश कर रही है। पुलिस के उच्च पदस्थ अफसर के हवाले से मिली जानकारी के मुताबिक श्रीकांत त्यागी के बेहद करीब पुलिस टीम है, कभी भी उसकी गिरफ्तारी हो सकती है। बता दें कि नोएडा के ग्रैंड ओमैक्स सोसाइटी में मचे बवाल के बाद अब गालीबाज नेता श्रीकांत त्यागी की गुंडाई के खिलाफ अब एक्शन शुरू हो गया है। सोसाइटी के अवैध निर्माण पर बुलडोजर चल चुका है। तो गालीबाज के घर बुलडोजर भी चल चुका है। अब सरेंडर करने की बात कही जा रही है कि श्रीकांत त्यागी सरेंडर कर सकता है। उसने इसके लिए आवेदन भी दिया है, आवेदन पे विचार किया गया है और उसको मोहलत भी दे दी गई है। लेकिन पुलिस का माने तो पुलिस का कहना है कि कभी भी उसकी गिरफ्तारी हो सकती है। 10 अगस्त की तारीख दे दी गई है आत्मसमर्पण करने के लिए, लेकिन नोएडा पुलिस उसकी जिस तेजी से तलाश कर रही है, पुलिस का कहना है कि वो अब उसके नजदीक है और कभी भी गिरफ्तारी हो सकती है। तो श्रीकांत त्यागी ने गौतम बुद्ध नगर के सीजेएम को आवेदन दिया आत्मसमर्पण करने के लिए। कोर्ट ने उसके आवेदन पर विचार किया और आत्मसमर्पण करने के लिए 10 अगस्त की तारीख भी दे दी है। नोएडा पुलिस उसकी तलाश में जुटी हुई है और पुलिस के पदस्थ अफसर के हवाले से मिली जानकारी के मुताबिक श्रीकांत त्यागी के बेहद करीब है पुलिस टीम, कभी भी उसकी गिरफ्तारी हो सकती है। लेकिन पुलिस की गिरफ्त से बचता हुआ श्रीकांत त्यागी आत्मसमर्पण करने की बात कह रहा है, आवेदन दे चुका है कोर्ट में। लेकिन अगर बात करी जाए पुलिस के एक्शन की, सरकार के एक्शन की, तो तस्वीरों में आप साफ तौर पर देख सकते हैं किस तरह से श्रीकांत त्यागी के मकान पर बुलडोजर चल रहा है। सख्त कार्रवाई करते हुए पुलिस प्रशासन नजर आ रही है। पुलिस फोर्स भी तैनात है बुलडोजर की कार्रवाई के दौरान। तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरह से बुलडोजर चलाया जा रहा है श्रीकांत त्यागी की प्रॉपर्टी पर। तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरह से पुलिस फोर्स को तैनात किया गया है। गालीवास के घर बुलडोजर अब कार्रवाई कर रहा है, तो अब सरेंडर करने की याद भी आई है नेता को।
इस खबर पे हमारे साथ संवाददाता सुशांत नागपाल जुड़ चुके हैं। संवाददाता सुशांत, पूरी जानकारी चाहेंगे, अब तक क्या अपडेट मिला है, कहां पर मौजूदगी दर्ज करी जा रही है श्रीकांत त्यागी की?
जी बिल्कुल, ये फेज 2 थाना क्षेत्र का मामला है। सेक्टर 93B में ओमेक्स ग्रैंड करके एक सोसाइटी है, जहां पे ये त्यागी जी वहां पे
जिनका नाम श्रीकांत त्यागी बताया जा रहा है, ये वहाँ पे रहते थे। कुछ दिन पहले ही इनकी एक वीडियो सामने आई थी जिसमें एक महिला के संग बहुत ही भद्रता से और गाली गलौज करके बात कर रहे थे और तत्काल पुलिस को जब सूचना मिली थी, पुलिस ने एक मुकदमा पंजीकृत करा गया है इनके खिलाफ और इनकी खोज कंटिन्यू जारी है और इनके अन्य सारे ठिकानों
ठिकानों पे छापेमारी पुलिस द्वारा करी जा रही है, लेकिन 2 से 3 दिन लगभग अब तक इनकी कोई गिरफ्तारी हो नहीं पाई है। इनके कुछ परिजनों से भी जांच की जा रही है और कल जो जानकारी मिली थी कि सोसाइटी ओमेक्स ग्रैंड में लगभग 6 से 7 व्यक्ति जिस महिला के संग इनने गाली गलौज करा था उसके संग उसके पास आए थे और इसको रोकने का प्रयास करा था। महिला को सिक्योरिटी प्राप्त करा दी गई है। फेज 2 थाना इंचार्ज को तत्कालीन लाइन हाजिर कर दिया गया है और जो इस ओमेक्स आर्केड ओमेक्स ग्रैंड के साइड में ही जो चौकी है वहां 4 जो सिपाही तैनात थे और जो एक दरोगा तैनात थे उन्हें भी लाइन हाजिर कर दिया गया है। जी
जी, जिस तरह से आवेदन दिया गया है कोर्ट के समक्ष आत्मसमर्पण करने का, तो इस पे विचार करते हुए 10 अगस्त तक की तारीख दी गई है। क्या लगता है कि पहले आत्मसमर्पण होगा या फिर गिरफ्तारी?
जी बिल्कुल, जैसा कि आज संभावना थी कि कोर्ट में आज भारी पुलिस फोर्स तैनात करी गई थी, क्योंकि संभावना थी कि श्रीकांत त्यागी आज कोर्ट में आके मजिस्ट्रेट के सामने पेश
हैं और अपनी गिरफ्तारी करवा सकते हैं, इसलिए भारी पुलिस फोर्स मौके पर तैनात थी कोर्ट में और ऐसा लेकिन अब तक सामने नहीं आया है। श्रीकांत तिवारी अब तक त्यागी अब तक कोर्ट में भी हाजिर नहीं हुए हैं।
जी, पुलिस भी बता रही है कि अब वो श्रीकांत त्यागी से ज्यादा दूर नहीं है, कभी भी गिरफ्तारी हो सकती है। तो अगर पुलिस के एक्शन की बात करी जाए तो अभी तक पुलिस ने क्या कुछ कदम उठाए हैं इस व्यक्ति को ढूंढने के लिए?
जी, लगभग अब तक नाना करते करते फेज 2 थाना SHO और 4 कांस्टेबल और 1 दरोगा, अब तक 5 पुलिसकर्मी सस्पेंड हो चुके हैं और ACP खुद इस पूरे मामले की जांच कर रहे हैं और जल्दी से जल्दी देखा जाएगा कि तिवारी अपनी जल्दी से पुलिस की गिरफ्तारी हो जाएगी।
जी, बुलडोजर की कार्रवाई भी देखने को मिल रही है, तो क्या लगता है इनके और भी जो प्रॉपर्टी है उस पे ऊपर भी बुलडोजर की कार्रवाई देखने को मिलेगी?
जी, जयकांत तिवारी की पहले भी कई प्रॉपर्टियां जो नोएडा, ग्रेट नोएडा स्थित हैं और जैसा कि देखा गया होगा हमारी वीडियो में दिखाया जा रहा है कि अभी कुछ दिन पहले ही इनने एक अपने घर के नीचे एक अवैध निर्माण कर रखा था, जिसके ऊपर भी कार्रवाई करी गई है। पुलिस द्वारा बुलडोजर से उस अवैध निर्माण को तोड़ा गया है और अब भी अन्य जगहों पे जितने भी इनके ठिकाने हैं वहां पे छापेमारी चालू है। जैसे ही ईडी और आईडी भी इसमें हो सकता है क्योंकि इन्वॉल्व हो।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पे हमारे साथ संवाददाता सुशांत नागपाल जुड़े थे नोएडा से।
मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आगरा पहुंचकर आगरा मेट्रो रेल परियोजना का निरीक्षण किया। मुख्यमंत्री मेट्रो रेल परियोजना को लेकर शुरुआत से ही काफी उत्साहित है, जिसका असर आगरा में देखने को मिल रहा है। आपको बता दें कि प्रशासनिक अधिकारियों ने पहले से ही मुख्यमंत्री के आगरा दौरे को लेकर तैयारियां करनी शुरू कर दी थी। वहीं मुख्यमंत्री ने मेट्रो रेल परियोजना को प्राथमिकता देते हुए सर्किट हाउस से मेट्रो रेलवे विभाग में पहुंचकर सभी ने मौके का जायजा लिया। तो तस्वीरों में आप देख सकते हैं आज CM Yogi Adityanath ने आगरा में मेट्रो रेल परियोजना का निरीक्षण किया है और आगरा पहुंचने से पहले ही जब ये सूचना मिली अधिकारियों को कि खुद CM Yogi Adityanath इस परियोजना का निरीक्षण करेंगे, तो उससे पहले ही समस्त तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। आगरा को हाईटेक मेट्रो सिटी बनाने की जो तैयारियां है वो जोरों से चल रही हैं और अब वो लगभग पूरी होती नजर आ रही हैं। तो सीएम योगी ने खुद आगरा पहुंचकर पूरी तैयारियों का निरीक्षण किया। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आगरा पहुंचकर आगरा मेट्रो रेल परियोजना का निरीक्षण किया। मुख्यमंत्री मेट्रो रेल परियोजना को लेकर शुरुआत से ही काफी उत्साहित नजर आते रहे हैं, जिसका असर अब आगरा में देखने को मिल रहा है। आपको बता दें कि प्रशासनिक अधिकारियों ने पहले से ही मुख्यमंत्री के आगमन के चलते तैयारियां पूरी कर ली थी। वहीं मुख्यमंत्री ने मेट्रो रेल परियोजना को प्राथमिकता देते हुए सर्किट हाउस से मेट्रो रेलवे विभाग में पहुंचकर सभी तैयारियों का जायजा लिया। तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरह से पूरी योजना के बारे में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को बताया जा रहा है, विस्तार से बताया गया। इस खबर पे हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए आगरा से संवाददाता जिशान जुड़ चुके हैं। जिशान, मुख्यमंत्री के पहुंचने से पहले तैयारियां तो पूरी हो गई थी, लेकिन अगर मेट्रो रेल परियोजना की बात करी जाए तो आगरा वासियों को ये कब भेंट मिल सकती है?
जी बिल्कुल शिखा, मैं आपको बता दूं, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का आज आगरा दौरा रहा। आगरा दौरा में
कई परियोजनाओं के साथ युवाओं के संग उत्साह बढ़ने का, युवाओं में उत्साहित काफी नजर आ रहे थे। वहीं आपको बता दें कि मेट्रो का काम काफी तेजी के साथ चल रहा है। मेट्रो का शिलान्यास, वर्चुअल शिलान्यास देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया था। मुख्यमंत्री उसमें शामिल थे। आज उसका अनावरण करने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आगरा पहुंचे। उसके बाद मेट्रो रेल परियोजना का अनावरण करने के बाद प्रदेश प्रशिक्षण वर्ग के कार्यक्रम में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पहुंचे। वहां युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं में काफी जोश था, उत्साह था। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 2024 चुनाव को लेकर पार्टी के पदाधिकारियों को राजनीतिक गुरु मंत्र भी दिया। जी।
जी जिशान, अगर मेट्रो रेल परियोजना की बात करी जाए तो सीएम ने इस परियोजना को लेकर क्या कुछ कहा है?
बिल्कुल, मैं आपको बता दूं, मेट्रो परियोजना के जो अधिकारी हैं उनके साथ वार्ता हुई और निरीक्षण भी किया है।
जी, जी। हुँ। हाँ, हाँ।
हालांकि मैं आपको बता दूं कि मेट्रो जो जहां पर निरीक्षण किया था वहां पर मीडिया की बिल्कुल एंट्री नहीं थी।
हाँ।
निरीक्षण करने के बाद प्रदेश जो प्रशिक्षण वर्ग चल रहा है, मुख्यमंत्री वहां पर पहुंच गए।
जी जिशान, मेट्रो रूट की अगर बात करी जाए तो वो कहां से कहां तक को देखने को मिलेगा? जो शुरुआत होगी मेट्रो की तो वो पहले दौर में कहां से कहां तक की रहेगी मेट्रो सेवा?
जी बिल्कुल, मैं आपको बता दूं, आगरा के फतेहाबाद मुगल होटल के पास से मेट्रो की शुरुआत होनी है और ये मुगल होटल फतेहाबाद से होकर ताजगंज ताजमहल तक पहुंचेगी। ताजमहल से ये आगरा के सिकंदरा पर पहुंचेगी और आगरा लोकल में ही मेट्रो चलाई जाएगी।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पे हमारे साथ संवाददाता जिशान अहमद जुड़े थे आगरा से। रुक करते अगली खबर की तरफ। लखनऊ में बिजली विभाग का बड़ा प्रदर्शन देखने को मिला है, जहां पावर सेक्टर बचाओ देश बचाओ बैनर तले प्रदर्शन हो रहा है। बता दें कि इलेक्ट्रिसिटी अमेंडमेंट बिल 2022 के विरोध में प्रदर्शन कर रहे हैं। देश भर में 27 लाख बिजली कर्मचारी सड़क पर प्रदर्शन कर रहे हैं। हाइड्रल फील्ड हॉस्टल 17 राणा प्रताप मार्ग पर प्रदर्शन चल रहा है। दरअसल विपक्ष ने भी इलेक्ट्रॉनिक अमेंडमेंट बिल का विरोध किया है।
देश के तमाम राजनीतिक दलों ने लोकसभा में इसका जमकर विरोध किया है और अभी लोकसभा में इस पर बहस चल रही है। इसके विरोध में आज देश में 27 लाख बिजली कर्मचारी अपना काम छोड़कर सड़कों पर निकल आए हैं। कश्मीर से कन्याकुमारी तक, कामरूप से कच्छ तक लाखों कर्मचारी सड़कों पर हैं। उत्तर प्रदेश में भी सभी जिलों में और परियोजनाओं पर सुबह से ही प्रदर्शन शुरू हो गए हैं। यहाँ अलोकतांत्रिक ढंग से लखनऊ में जो शक्ति भवन मुख्यालय है पावर कॉरपोरेशन का, उस पर ताला लगा दिया गया है। कर्मचारियों को बाहर नहीं निकलने दिया जा रहा है। वहाँ भी कर्मचारी नारेबाजी कर रहे हैं।
तो बिजली विभाग के कर्मचारियों का प्रदर्शन देखने को मिल रहा है और जिस तरह से इलेक्ट्रिसिटी अमेंडमेंट बिल 2022 है उसका विरोध भी देखने को मिल रहा है बिजली कर्मचारियों के में, साथ ही साथ विपक्ष द्वारा भी इसका विरोध किया गया है। देश भर में 27 लाख बिजली कर्मचारी सड़क पर प्रदर्शन कर रहे हैं। वहीं बात करें उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ की, तो लखनऊ में भी प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं किस तरह से लखनऊ में बिजली विभाग का बड़ा प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। पावर सेक्टर बचाओ देश बचाओ बैनर तले प्रदर्शन हो रहा है। आपको बता दें कि इस प्रदर्शन को लेकर पूरे देश में कहीं ना कहीं लोग समर्थन में नजर आ रहे हैं, बिजली कर्मचारी नजर आ रहे हैं समर्थन में, विपक्ष भी इस प्रदर्शन का समर्थन करता हुआ नजर आ रहा है। इस खबर पे हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता विभांशु जुड़ चुके हैं। विभांशु, जिस तरह से आक्रोशित नजर आ रहे बिजली विभाग के कर्मचारी इलेक्ट्रिसिटी अमेंडमेंट बिल के विरोध में प्रदर्शन कर रहे हैं, सबसे पहले इसके बारे में जानकारी चाहेंगे कि आखिर इसमें कौन सी ऐसी चीज है जिसकी वजह से प्रदर्शन करने के लिए विवश हो गए कर्मचारी।
जी शिखा, आपको बता दें कि आज संसद भवन के अंदर में इलेक्ट्रिसिटी अमेंडमेंट बिल में 2022 का बिल पेश होना था, जिसको लेकर आज जो बिजली विभाग के जो कर्मचारी है वो देशव्यापी प्रदर्शन कर रहे हैं। 27 लाख कर्मचारी आज कश्मीर से लेकर और कन्याकुमारी तक इस बिल का विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। उसी क्रम में आपको बताएं कि इस बिल में कहा यह जा रहा है कि जो बिजली विभाग सेक्टर है उसमें प्राइवेटाइजेशन किया जाएगा, जिससे उपभोक्ताओं को जो बिजली की बिल है उसकी दरें महंगी हो जाएगी। साथ ही साथ जो कर्मचारी है उनकी नौकरी पे खतरे का कहीं ना कहीं खतरा मंडराता हुआ नजर आ रहा है। उसी क्रम में आपको बताएं कि बिजली विभाग के संगठनों के द्वारा आज देशव्यापी प्रदर्शन किया गया है। साथ ही साथ इसमें बिजली विभाग की तरफ से कामों को ठप नहीं किया गया है, मगर बिजली विभाग के जो संगठन है वो देश भर में आज मुख्यालयों पर जाकर प्रदर्शन कर रहे हैं। वहीं जो कर्मचारी उनका साफ तौर पे आरोप है कि अगर ये बिल पास होता है तो बिजली की दरें महंगी हो जाएंगी। साथ ही आपको बताएं कि केंद्र सरकार की तरफ से जो राज्य सरकार है उनको निर्देश दिए गए थे कि आप सब्सिडी के तहत बिजली विभाग में जो उपभोक्ता है उनको आप बिजली देंगे। वहीं आपको बताएं कि जब सब्सिडी खत्म हो जाएगी तो बिजली की दरें लगभग दोगुनी हो जाएंगी। इसी क्रम में आज पावर सेक्टर बचाओ देश बचाओ बैनर तले आज राजधानी लखनऊ के शक्ति भवन पे भारी संख्या में विद्युत विभाग के कर्मचारियों ने पावर जो शक्ति भवन है उसका घेराव किया। घेराव के साथ साथ जिम्मेदारों को ज्ञापन दिया और इस बात को कहा कि अगर ये सेक्टर प्राइवेट हो जाएगा तो कहीं ना कहीं जो बिजली के उपभोक्ता हैं उनको भी कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा और जो कर्मचारी हैं उनके साथ भी कहीं ना कहीं जाब्ती होगी। तो इसको लेकर जो जिम्मेदारान है उनको जो एमडी है अगर देखा जाए तो इनको उन्होंने ज्ञापन दिया है और ज्ञापन के माध्यम से ये कहा गया है कि इसे रोका जाए। वहीं आपको बताएं कि जो केंद्रीय संगठन है विद्युत विभाग का, उनकी तरफ से प्रधानमंत्री को भी पत्र लिख के कहा गया है कि आप जो विद्युत विभाग का जो प्राइवेटाइजेशन हो रहा है इस पर रोकथाम लगाने का काम करें।
जी
वहीं आज अगर देखा जाए तो आज देशव्यापी प्रदर्शन है।
जी
वहीं अगर देखा जाए तो बिजली विभाग घाटे में देता है उपभोक्ताओं की जो इनका साफ तौर पे कहना है कि बिजली विभाग घाटे में सब्सिडी के साथ लोगों को बिजली दे रहा है। अब देखने वाली बात ये होगी कि इस बिल को पास किया जाता है या इस पर रोकथाम सरकार की तरफ से लिया जाता है। मगर देखा जाए तो तमाम संगठन आज देश भर में इसको प्रदर्शन कर रहे हैं और 27 लाख विद्युत कर्मचारी सड़कों पर है। जी शिखा।
जी विभांशु, प्राइवेटाइजेशन से तो काफी दिक्कतों का सामना करना ही पड़ेगा, वो चाहे कर्मचारी हो या फिर देश की जनता हो। लेकिन जिस तरह से आज देश भर में प्रदर्शन है, 27 लाख बिजली कर्मचारी सड़क पर प्रदर्शन कर रहे हैं, इससे आम जनता को कितनी परेशानी हो सकती है?
जी बिल्कुल शिखा, अगर देखें तो ये तमाम कर्मचारी हैं, देश भर में 27 लाख विद्युत कर्मचारी आज सड़कों पे हैं, मुख्यालयों पे प्रदर्शन कर रहे हैं, तो इसका सीधा असर कहीं ना कहीं जो विद्युत विभाग के काम होते हैं उस पर असर देखने को मिलेगा। साथ ही अगर देखा जाए तो संविदा के जो कर्मचारी हैं वो इस प्रदर्शन में भाग नहीं ले रहे हैं, मगर जो परमानेंट है वो पूरी तरह से इसमें पुरजोर इसका विरोध कर रहे हैं और आज सड़कों पे है। अगर देखा जाए तो बिजली विभाग के जो फीडर हाउस होते हैं उसमें अगर कहीं कुछ कमियां होती है तो कर्मचारियों की कमी की वजह से जो आम जनमानस है, जो बिजली पे आश्रित मार्केट है, उस पर सीधे असर देखने को मिलेगा।
जी
वहीं अगर बात की जाए तो विद्युत कर्मचारी संगठन के शैलेंद्र दुबे का कहना है कि अगर सरकार इस बिल को नहीं रोकती है तो ये प्रदर्शन आगे भी जारी रहेगा और देश भर के जो तमाम संगठन है विद्युत विभाग के, वो इसका पुरजोर विरोध प्रदर्शन करेंगे। जी शिखा।
विभांशु, सरकार ने जिस तरह से प्राइवेटाइजेशन की तरफ कदम बढ़ाया है, ज्यादातर सेक्टर्स में सरकारी से प्राइवेट कर दिया है, लेकिन अगर बात मानी जाए कि सरकारी जो सेक्टर्स है उसमें कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार देखने को मिलता है और ये माना जाता है कि अगर ये प्राइवेट हो जाएगा तो भ्रष्टाचार पे लगाम लगेगी, तो क्या इसमें सत्यता है? और अगर प्राइवेटाइजेशन में भ्रष्टाचार पे लगाम लगती है तो सरकार क्यों नहीं इन सब चीजों पे कंट्रोल कर पाती है? क्यों प्राइवेट सेक्टर में जो सुविधा सरकार को मिल पाएगी, जो जनता को मिल पाएगी, वो सरकारी में नहीं मिल पाती है? क्यों सरकार ज्यादा फोकस प्राइवेटाइजेशन की तरफ कर रही है?
जी शिखा, अगर बात करें तो प्राइवेटाइजेशन के बाद जो जिम्मेदारान है और संगठन की अगर बात को हम कहें तो उनका साफ तौर पे कहना है कि जो सरकार की तरफ से सेवाएं मिल रही हैं, जैसे बिजली में सब्सिडी जो मिल रही है, हाल ही में उत्तर प्रदेश में देखा जाए तो बिजली विभाग की तरफ से कटौती करते हुए राहत दी गई है उपभोक्ता को, ऐसे लाभ नहीं मिलेंगे। साथ ही साथ जो बिजली की बिल है वो दोगुना हो जाएंगे, ऐसा संगठन का कहना है।
जी
वहीं अगर बात की जाए विपक्ष की, तो विपक्ष का साफ तौर पे आरोप है कि इसमें कुछ अपने चहेते जो उद्योगपति हैं उनके हाथों में बिजली विभाग के जो तमाम काम है वो देकर सरकार पूरी तरह से इसमें आराम फरमाना चाहती है। वहीं अगर कांग्रेस पार्टी के अंशु अवस्थी की बात की जाए तो उनका साफ तौर पे कहना है कि अगर मोदी सरकार पर उन्होंने हमला बोलते हुए कहा है कि सरकार जो कांग्रेस पार्टी ने तमाम संगठनों और तमाम विभागों को आज के पिछली सरकारों में बनाया है आजादी के बाद से, उसे कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी बर्बाद करने पे लगी हुई है। और उनका आरोप है कि इससे आम जनमानस को घाटा होगा, साथ ही साथ जो कर्मचारी हैं जो हाल ही के दिनों में या कुछ सालों में संगठन से जुड़े हैं और विद्युत विभाग के कर्मचारी के तौर पे अपनी सेवाएं दे रहे हैं, उनके साथ जाब्ती होगी, क्योंकि एकाएक उनकी नौकरी चली जाएगी। साथ ही साथ देखा जाए तो अभी हाल ही में कुछ सालों पहले जो बिजली विभाग की मीटर रीडिंग का काम होता है, यानी कि जो मीटर रीडिंग देखकर और पैसे के बताने का काम होता है, वो प्राइवेट कंपनी को दी गई थी, जिसके बाद बिजली विभाग कहीं ना कहीं अगर देखें तो जो पैसे वसूलने का काम है उससे प्रक्रिया तेज हुई थी। मगर विद्युत की अगर सप्लाई की बात करें तो साफ तौर पे आरोप है कि अगर प्राइवेट हाथों चलेगी तो आम जनमानस खासकर ग्रामीण क्षेत्रों में जो सरकार की तरफ से रियायतें दी जाती है, सब्सिडी दी जाती है, उसमें पूरा रोकथाम होगा। और विद्युत विभाग की इसमें अगर देखें खात्मे के बाद जो विद्युत की दरें हैं वो दोगुनी हो जाएंगी अगर प्राइवेट हाथों में जाएंगी। जी
जी विभांशु, देश भर में आज 27 लाख बिजली कर्मचारी प्रदर्शन कर रहे हैं और जिस तरह से ये मांग है इसका विरोध किया जा रहा है 2022 अमेंडमेंट बिल का, तो क्या लगता है अगर ये वापस नहीं होता है तो ये प्रदर्शन क्या और आगे चलेगा और उग्र होगा? क्या अपनी मांगों को मनवाने के लिए प्रदर्शन ही एक रास्ता है बिजली कर्मचारियों के पास?
शिखा, आपको बताया कि जब संगठन के लोगों ने मीडिया से रूबरू हुआ तो उनका साफ तौर पर यह आरोप था कि अगर ये बिल वापस नहीं होता है तो हम पूरे कर्मचारी सड़कों पर आकर धरना देंगे, प्रदर्शन करेंगे और सरकार को इस बात को उन्हें जगाएंगे, उन्हें इस बात की जानकारी देंगे कि अगर विद्युत विभाग का प्राइवेटाइजेशन होता है तो इसमें काम करने वाले जो संगठन के कर्मचारी है उनको एकाएक जो विभाग की तरफ से अगर दे दी जाएगी कि उन्हें कॉन्ट्रैक्ट लेकर कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड काम किया जाएगा तो इससे कहीं ना कहीं उनके साथ जाब्ती होगी और संगठन इसका पुरजोर विरोध करेगा। अभी अगर बात की जाए तो प्रदेश संगठन इसमें पूरी तरह से लगा हुआ है, साथ ही साथ केंद्रीय संगठन भी आज इस सड़कों पे है। वहीं आपने सुना कि कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक के जो तमाम संगठन है, विद्युत विभाग के कर्मचारी है, वो प्रदर्शन कर रहे हैं। अब देखने वाली बात यह होगी कि इन संगठन के तमाम तमाम प्रयासों के बाद सरकार इस पे क्या सोचती है और आज के संसद की कार्रवाई में इस बिल को आज पेश किया गया और कल माना यह जा रहा है कि इस पे चर्चा होगी। अब चर्चा में देखने वाली बात यह होगी कि जो तमाम विपक्षी दल है इसमें कैसे क्या सब चीजों को रख कर सरकार का विरोध जताते हैं, वही सरकार की तरफ से क्या दलील देकर इस पे आगे की कार्रवाई की जाती है। वहीं अगर देखा जाए तो खास तौर से इसका प्रभाव जो ग्रामीण क्षेत्र है, जहाँ पे रूरल बिजली की व्यवस्थाएं हैं, ग्रामीण बिजली की व्यवस्थाएं हैं, इन सब क्षेत्रों में कहीं ना कहीं देखा जाए तो सरकार की तरफ से जो तमाम सुविधाएं दी जा रही है उसमें रोकथाम लगते हुए दिखेगा। और साथ ही साथ जो झुग्गी झोपड़ियों को सस्ते में कनेक्शन देकर और आधे यूनिट जो अगर माने अगर उत्तर प्रदेश में 7.5 रुपए बिजली की बिल है तो गरीबों से महज अगर देखा जाए तो 4 रुपए बिजली का बिल लिया जाता था। तो ये तमाम सुविधाएं खत्म हो जाएंगी और सबके लिए एक समान बिजली का बिल होगा। इन सभी दिक्कतों के साथ संगठन प्रदर्शन कर रहा है। अब देखने वाली बात ये होगी कि संसद की कार्रवाई में इसमें क्या फैसले लिए जाते हैं और प्रधानमंत्री को साफ तौर पे इस ज्ञापन देते हुए तमाम संगठनों की तरफ से कहा गया है कि इस बिल को रोके और विद्युत विभाग के कर्मचारियों को राहत दे। जय सखा।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता विभांशु मणि त्रिपाठी जुड़े थे लखनऊ से। रुक करते अगली खबर की तरफ। सिद्धार्थनगर में चौधरी ढाबे पर खाद्य सुरक्षा विभाग ने छापेमारी की। छापेमारी के दौरान अधिकारियों ने नकली पनीर को पकड़ा है। जानकारी के मुताबिक मानक से ज्यादा दुकानदार पनीर में मिलावट कर बेच रहे थे और पनीर में पाउडर की मात्रा ज्यादा थी। इसके साथ ही ढाबे का लाइसेंस भी मानक के अनुरूप नहीं था।
दरअसल इनके यहाँ पहले से भी लोगों की शिकायतें रही कि इनके यहाँ पनीर मिलावटी रहा है या उनको दिक्कतें होती रही है। तो हमने कहा पहले हमको पनीर खाना है, आप कच्चा पनीर हमको टेस्ट करवा दीजिए किस तरह का है ये। हमने कच्चा पनीर इनके यहाँ से जब टेस्ट किया तो उसमें हमको मिलावटी का हमने संदेह हुआ। हमने होटल मालिक को हमने बुला करके कहा तो ये आप पनीर कहाँ से मंगवाते हैं, इसमें कुछ संदेह हम लोगों को है कि मिलावटी है, पाउडर का पनीर है। तो उन्होंने कहा कि नहीं, वो ये पहले तो वो बताए नहीं कि पनीर कहाँ से मंगवाते हैं। फिर उन्होंने कहा कि हम बासी से मंगाते हैं। हमने कहा आपके पास कोई बिल हो तो हमको दिखा दीजिए, बता दीजिए कहाँ से मंगाते हैं। तो इनका कहना रहा कि नहीं, हम बिल नहीं दिखाएंगे, आप किसी जिसको भी बुलाना हो उसको बुला लीजिए, बुला करके हम उन्हीं को दिखाएंगे। तो हमने डीएम साहब को फ़ोन किया, काफ़ी इनका अभद्रता व्यवहार भी रहा।
ये जो है उनकी शिकायत थी, इन्होंने फ़ोन के बताया कि यहाँ पे नकली पनीर बिक रही है और जिसकी सूचना पे हम लोग यहाँ पे आए हैं और कार्रवाई कर रहे हैं। नमूने लेके भेज रहा हूँ, जैसे रिपोर्ट आई वैसे उनके विरुद्ध कार्रवाई की जाएगी।
अच्छा, आपने पनीर वगैरह का सैंपल लिया, क्या लग रहा है कैसे पनीर आप तो लगातार इस तरह?
ये प्रथम दृष्टया तो ये लग रहा है कि इसमें पाउडर का बना हुआ है, जिसमें फैट की मात्रा जो है बहुत ना के बराबर है और फैट होता तो इसमें थोड़ा सा खाने में।
और इस खबर पे हमारे साथ सिद्धार्थनगर से संवाददाता रवि पांडे जुड़ चुके हैं। रवि, अभी त्योहारों का शुरुआती हुई है और देखने को मिल रहा है कि मिलावटी खोया, मावा और पनीर मिलता नजर आ रहा है। जिस तरह से बड़ी कार्रवाई करी है, इसमें क्या कहेंगे, कितनी बड़ी सफलता मिली है और क्या बाकी जगह पे भी अब त्योहारों को देखते हुए इस तरह से कार्रवाई करी जाएगी?
जी बिल्कुल, मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये लोगों की जागरूकता।
जागरूकता से इतना बड़ा जो कार्रवाई हुआ है, क्योंकि स्थानीय लोगों ने इसकी शिकायत की थी। उस शिकायत के आधार पर सहायक आयुक्त खाद्य सुरक्षा विभाग सिद्धार्थ नगर द्वारा ये छापेमारी की गई, जिसमें मिली शिकायत के आधार पर छापेमारी में कमियां पाई गई और संबंधित दुकानदार का लाइसेंस रद्द करने के साथ साथ आगे की कार्रवाई भी की जा रही है।
जी
और वहीं इस कार्रवाई से जो अन्य दुकानदार हैं, मिलावट करते हैं, उनमें हड़कंप मचा हुआ है, कहीं ना कहीं उनमें सुधार देखने को मिलेगा। जी
जी, अगर बात करी जाए खाद्य सुरक्षा विभाग के काम की, तो क्या वो सिर्फ त्योहारों पर ही जागते हैं? क्या वो औचक निरीक्षण करते रहते समय समय पर सभी खाद्य प्रतिष्ठानों का?
जी, देखा जाए तो बहुत दिनों बाद इस तरह से कार्रवाई देखने को मिली है, वो भी स्थानीय ग्रामीणों की जागरूकता से। शिकायत ना हुआ होता तो शायद इतना बड़ा कार्रवाई नहीं होता।
जी
और त्योहारों का माहौल चल ही रहा है, ऐसे में लोगों के स्वास्थ्य से कितना बड़ा खिलवाड़ किया जा रहा है, ये बहुत अपने आप में मायने रखता है। और ऐसे में विभाग को समय समय पर ये कार्रवाई करते रहना चाहिए। जी।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे संवाददाता रवि पांडे जुड़े हुए थे सिद्धार्थनगर से। 4 बजे की 4 बड़ी खबरों में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।